जोधपुर जिले से बाप तहसील के ऊदट गांव व ऊदट गांव के डाणी आजादी के 70 साल बाद भी बुनियादी सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं। ऊदट गांव लगभग 30 किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, जो कि एक रेगिस्तानी इलाका है। इस ऊदट गांव की सबसे ज़्यादा लंबी सीमा पश्चिम में 10-12 किलोमीटर तक लगती है। वहां पर जम्भेश्वर नगर, बिशनोईयों की ढाणियां, भोमजी का गांव, बोरला के लगभग 100 से भी अधिक ढाणियों के लोगों का 10 किलोमीटर अपने गांव ऊदट से निकट कोई गांव नहीं लगता। बच्चों को 5वीं तक की पढ़ाई पढ़ने के लिए तो विद्यालय है, लेकिन आगे की पढ़ाई करने के लिए बच्चों को 10 से 12 किलोमीटर दूर अपने गांव ऊदट ही जाना पड़ता है। इससे निकट कोई विद्यालय ही नहीं है, इसलिए ज़्यादातर बच्चों को तो पढ़ाई छोड़ने को मजबूर ही होना पड़ता है तथा साथ ही किसी की आर्थिक स्थिति मजबूत ना होने से वह बच्चों को शहरों में पढ़ने में भेजने से असमर्थ हैं, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर लोग गरीब तबके के परिवार से हैं। साथ ही यहाँ पर सड़क का निर्माण कार्य भी अधूरा ही है। और अगर बात पानी की करें तो इस क्षेत्र में रहने वाले लोगों को पानी को लेकर सबसे बड़ी परेशानी है। वह लोग ऊँट गाड़ियों की सहायता से 10 से 12 किलोमीटर दूर अपने गांव ऊदट से पानी की टंकी लाते हैं, जिसमें लगभग 1000 लीटर पानी आता है और वह दिन में इतने दूर से एक ही टंकी ला पाते हैं, जिससे इस पानी से पूरे परिवार की भरपाई नहीं हो पाती है। वहीं अखिल भारतीय जीव रक्षा बिश्नोई सभा ऊदट गांव के अध्यक्ष बिश्नोई रामचंद्र थलौड़ ने बताया कि ट्रैक्टर वाले ऊदट से 10-12 किलोमीटर दूर इन ढाणियों तक पानी के टैंकर लाने के लिए 800 से 900 रुपये लेते हैं, लेकिन वो भी 800 से 900 रुपये गरीब लोग कहां से लाएं। लेकिन कभी कभार ढाणियों से 10 से 12 किलोमीटर दूर अपने ऊदट गांव के GLR में भी पानी नहीं चलता तो खैली भी सूखी रहती है। लेकिन ढाणियों के लोग इतनी पानी की परेशानी को देखकर 10 से 12 किलोमीटर दूर ऊदट गांव अपनी गायों को पानी पिलाने लाते हैं, लेकिन आगे खेली में पानी नहीं मिलता तो गांव वाले एक खारे पानी का ट्यूबवेल है, वहां पर पानी पिलाकर ले जाते हैं। ढाणियों के लोग ऊदट गांव अपने ऊँट गाड़ियों की सहायता से पानी की टंकी ले जाने के लिए आते हैं तो आगे मीठा पानी नहीं मिलने पर भी खारे पानी की टंकी भरकर ले जाते हैं। यदि मीठा पानी मंगाएं तो नौखड़ा से टैंकर वाले 1500 रुपये लेते हैं, जो इन ढाणियों से 25 किलोमीटर दूर पड़ता है। लेकिन गरीब लोगों के लिए मीठा पानी पीना मुश्किल हो जाता है, इसलिए ऊदट गांव में ढाणियों में रह रहे गरीब लोगों को जब अपने गांव में मीठा पानी नहीं चलता है तब खारा पानी पीने के लिए मजबूर होना पड़ता है। लेकिन यदि कोई ढाणियों में पानी का टैंकर भी मंगाए तो वह भी आधा अधूरा ही आता है, क्योंकि सड़क नहीं होने के कारण ट्रैक्टर फंस जाता है। यहाँ इस क्षेत्र में 100 से भी अधिक ढाणी लोगों को अपना जीवन चलाना बड़ा कठिन हो चला है, जो पानी के लिए दर दर भटक रहे हैं। बिजली के क्षेत्र की बात करें तो लोग इसमें बड़े बड़े विकास के वादे करने वाली भाजपा के राज में भी अंधेरे में जीवन यापन करने को मजबूर हैं। 2017 के सर्वे में कुछ लोगों को तो बिजली मिल गई, लेकिन बहुत से ढाणियों को पीछे छोड़ दिया गया। यदि कोई बीमार पड़ जाता है तो 10 से 12 किलोमीटर दूर अपने गांव ऊदट में भी चिकित्सा की कोई सुविधा नहीं होने के कारण 40 किलोमीटर दूर कान सिंह की सीट में जाते हैं। वहीं अखिल भारतीय जीव रक्षा बिश्नोई सभा ऊदट के अध्यक्ष रामचंद्र थलौड़ ने इन सब पानी, बिजली व सड़क तथा शिक्षा व चिकित्सा आदि समस्याओं के समाधान के लिए प्रशासन को कई बार अवगत भी कराया, लेकिन उनकी तरफ से कोई कदम नहीं उठाया गया तथा साथ ही उन्हें जवाब दिया गया कि इन समस्याओं के समाधान के लिए हमारे पास कोई बजट उपलब्ध नहीं है। अब देखने वाली बात यह होगी, क्या ये लोग आज भी इसी तरीके से जानवरों की तरह जीवन व्यतीत करते रहेंगे या फिर कोई इनकी समस्या का समाधान निकलेगा।